जुलाई का महिना किस प्रकार जाने वला है? जुलाई का महिना क्या कुछ खास संभावना कन्यारासी वले जातकों के जिवन में लेकर आया हुआ है? जुलाई के महिने में 26 विशेश में कन्यारासी वले जातकों को बड़ी खुश खबरी देखने के लिए मिलने जा रही है? और कहां पर कन्या रासी वले जात्कों को साबधानी बरतने के प्रबल आवसकता रहने बली है ग्रहों के गोचरी स्थितियों के आधार पर ये जानकरी हम आपको देने बले है तो ये विडियो कन्या रासी वले जात्कों के लिए ही बनाय गया है और आपकी चंद्र रासी के उपर या रासी फल आधारित है तो आप इसे इसी आधार पर जरूर दखें इस रासी फल के दोरान कन्या रासी वाले जात्कों के जीवन से डुड़े हुए हर पहलों के बारे में आपको जानकारी देने बले हैं जिसमें कन्या रासी का करियर और व्यापारी जीवन, आर्थिक जीवन, पारिवारी जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्त, एजुकेशन लाइफ और कन्या रासी वाले जात्कों के लिए कुछ विसेश और धार्मिक उपाए तो कन्या रासी वाले जात्कों को ये जो रासी वाल की जानकारी हम दे रहे हैं, वो काफु ज़्यादा सम्छेप में दे रहे हैं जिसको यदि आप सुनकर, समझकर, चलने पर विश्वास रखेंगे, तो जुलाई महिने को आप आसा के अनुरूप बना सकते हैं बिना समय लिए आपको ग्रह स्थतियों के जानकारी इस महिने कि दिर रहे हैं इस पूरे महिने कन्या रासी वाले जात्कों के रासी के सब्तम भाव पर गुरू ब्रिहस्पती मौजूद रहने वले हैं और 29 जुलाई 2022 को गुरू वक्री हो जाएंगे आपके रासी के सब्तम भाव पर जुलाई के महिने में केतु देव आपके रासी से दुती भाव पर गोचर करने वले हैं और राहु देव आपके रासी से मंगल के साथ रासी के सब्तम भाव पर गोचर करने वले हैं और रासी के अश्टम भाव पर राहू और मंगल का अंगारक योग पूरे महीने कन्या रासी वाले जात्तों के लिए बना हुआ रहने बला है इसमेने बुध और सुक्र की उपस्थती आपके रासी के कर्म भाव पर बनी हुई रहने बली है और बुद्ध और सुक्र के मिलन से महालक्ष्मियोग का अंदिर्माण हो रहा है जिसमें 13 जुलाई को शुक्र का रासी परिवर्तन होगा और 17 जुलाई को बुद्ध का रासी परिवर्तन होने बला है सनिदेव आपके रासी के छटे भाव पर 12 जुलाई तक गोचर करने बले हैं और 12 जुलाई 2022 के उपरान सनिदेव वक्री होकर आपके रासी के पंचम भाव पर गोचर करनेंगे इस प्रकार के ग्रह स्थितियां आपके रासी के उपर बनी हुई रहने बली है इस मेने ग्रहों के राजा सूर्य आपके राशे के दसमभाव पर मौजूद रहेंगे और सूरे देप 15 तारिक को आपकी राशे से दसमभाव से निकलकर एका दसभाव में भी जाने बले हैं तो वही हम आपको बताते हैं कि कन्या रासी वाले जात्कों के लिए जुलाई का महीना कैसा रहने बला है कि शेत्र में आपको बेहतर परिणाम में लगा है और कहां पर कन्या रासी वाले जात्कों को सावधानी रखना होगा तो सबसे पहले बात कहने करियर और व्यावसाईग जीवन के दृष्टी कोंड से तो कन्ये रासी वले जातकों रासी के दसम भाव से करियर का विचार किया जाता है और आपके रासी के करियर भाव के जो स्वामी बनते हैं वो आपके रासी के स्वामी बनते हैं और पूरे जुलाई के महिने में जुग बुध की इस्थिति रहने वली है बहुत ज़्यादा बहतर रहने वली है आपके राशी के स्वामी, दसम भाव के स्वामी भागी भाव में मौझूद रहेंगे और गुरु प्रहस्पती आपके राज़ी के लगन भाव पर दृष्टी दे रहे हैं तो करियर के मामले में कन्या राज़ी वेले जात्तों के लिए भागे का साथ जिवन में मिलता हुआ दिखाई देगा और जिवन में किसी प्रकार के यदि चुनोतियां बनी हुई थी तो जुलाई के महने में दूर होने की प्रबल संभावना देखने के लिए जरूर मिले गी कन्या राज़ी वेले जात्तों आपके राज़ी के कर्म भाव के स्वामी इस समिया बद में आपके जीवन में नौकरी प्रेशा जात्तों के जीवन में बड़ी सफलता देने बले हैं वहाई कारोबार के छेत्र में जुड़े हुए जात्तों के लिए भी समय काफी ज़्यादा बहतर रहेगा इस समया बद में कन्या राज़ी के ऐसे जातक कारव्यवसा जिवन में नहीं मिलने के कारण हाथ पर हाथ रखकर बठे हुए है बुद्ध का आपके जिवन में इतना ज़्यादा सुब प्रभाव रहेगा कि किसी प्रकार की नई संभावना को आप ढोड़ने के लिए सफल हो सकते हैं या कन्या रासी के जाते कि किसी प्रकार का नया कारव्यवसा इस सम्यावदी में सुरू करने की योजना बनाते हैं तो इसमें आपको सफलता मिल सकती है धन के मामले में आपको जनकारी दिया जाए तो आपके रासी के धन भाव के स्वामी रासी के भागी भाव पर मौजूद रहेंगे और आपके रासी के लिए चुकिश सनीदेव आपके रासी के छटे भाव पर मौजूद होकर अपनी सब्तम दृष्टी से रासी के खर्च भाव को देख रहे हैं गुरु प्रियस्पती आपके रासी के लाव भाव पर द्रिष्टी दे रहे हैं तो कन्या रासी वाले जातकों स्वा अर्जित स्वयम के मेहनत के द्वरा आप जीवन में धन अर्जन करने में सफल रहेंगे परंथ जीवन में खर्च की अधिक्ता काफ्य जादा बनी हुई रहेगी कन्या रासी वाले जातकों को जीवन में जुलाई के महने में कर்ज लेने और कर्ज देने से बचने की प्रवल आव सकता रहने वली है कारूबार के छेतर में जुड़े हुए जात्कों को जिवन में धन का निवेस करते समय सावधानी बरतने की आवसकता रहने वली है हाला कि व्यावसाइट जिवन से आपको जिवन में लाव जरूर प्राप्त होगा कि गुरू ब्रहस्पती आपके राशी के सब्तम भाव में मौझूद होकर अपनी पंचम दृष्टी से आपके राशी के लाव भाव को देख रहे हैं व्यावसाइट जिवन में गुरू आपके जिवन में सुवता काफु ज़्यादा देने वले हैं इसमेरे कन्या राशी वाले जाप्तों के धन के मामले में जो इस्थितियां बनी हुई है वो काफु ज़्यादा बेहतर बनी हुई है प्रेम और वैभाई जिवन के मामले में यदि कन्या राशी वाले जाप्तों को जानकरी दिया जाए तो देखें आपके रास्ते के पंचम भाव के जो स्वामी बनते हैं प्रेम भाव के जो स्वामी बनते हैं सनी देब बनते हैं और सनी वक्री होकर 12 जुलाई 2022 तक रास्ते के छटे भाव पर गोचर करने वले हैं और इस समय अंतराल में चुकि आपके राशी पर ब्डियस्पति लागन पर द्रिष्टी दे रहे हैं प्रेम जिवन में जुड़े हुई जात्कों के लिए समय काफू ज्यादा मिला जुला इस महीने रहेगा इस मेहने प्रेम संबंद के मामले में जुड़े हुए जात्कों के लिए 12 जुलाई 2022 तक का जो समय रहेगा उसमें आपको चुनोतियां जरूर मिल सकती है उसके पश्चात आपके जिवन में संभावना ज्यादा बहतर बनेगी वैवाई जिवन के मामले में आपको जानकरी दिया जाए तो कन्या रासी वेले जात्कों वैवाई जिवन के मामले में आपके लिए समय काफु ज़्यादा बहतर है चुकि राशी के सब्तम भाव पर गुरु ब्रहस्पती स्वयम अपनी स्वय की राशी में गोचर में रहने बले हैं और आपके राशी स्वामी का फुजाद सुब इस्थितियों में रहने बले हैं तो कन्यारासी के ऐसे जाथ तक जो पूर्व के समय से लगातार मुश्किलों का सामना यदि आपको प्रियतम के साथ करना पड़ रहा था या आपके पार्टनर के साथ आपके संबंद खराब बने हुए थे उससे आपको निजात मिलने वली है जीवन साथे के साथ घूमने फिर्दे की योजना बनाई जा सकती है कन्यारासी वाले जात्तूं के जीवन में संतान को लेकर बड़ी खुश ख़वरे देखने के लिए मिलेगी पारिवारिक जीवन में आपके लिए बेहतर समय रहेगा आप कन्यारासी वाले जात्तूं के लिए एगर सेहत के मामले में जानकेरी दिया जाए तो रास्ते के छठे भाव से रोगरिण और सत्रुपक्षे का विचार किया जाता है और आपके रास्ते के छठे भाव पर शनिदेव 12 जुलाई 2022 तक गोचर में रहने वले हैं इसमें कन्यारासी वाले जात्तों को जुलाई के महने में ज़्यादा किसी प्रकार की समस्या देखने के लिए नहीं मिलने वली है रास्ते के अश्टम भाव पर राहू और मंगल की उपस्थती बने हुई है वाहन चलाते समय आपको साबधानी विशेश रोप से बरतने की आवसकता रहने वली है उसके साथ साथ कन्यारासी वाले जात्कों को जीवन में स्रेश्टता और बहतर परिणाम सेहत की प्रती अर्जित करने के लिए सोने जागने की आदत पर आपको ध्यान रखकर चलने की प्रबल आवसकता रहने वली है मुई जुलाई के महिने को यदि आप हर प्रकार से बहतर करना चाहते है तो जुलाई के मैने में यदि कन्याराजी वले जातक प्रत्य एक दिन टहलने के लिए भोर में जाएं या किसी प्रकार से यदि आप योगा भ्यास करते हैं तो मांसे गुरूप से भी आपको किसी प्रकार की समस्या देखने के लिए नहीं मिले वली है धार्मी कुपाय कि अगर आपके लिए जानकरी दिया जाए उससे पहले कन्याराजी वले जातकों के जिवन में दो महत्त्य पूर्ण साकारात्म घटनाय होने वली है उसके जानकरी हम आपको दे रहें इसमेने कन्यारासिवले जात्कों के करियर के मामले में स्रेश्ट और बहतर परिणाम प्राप्त होने की संभावना बन रही है नौकरी पेशा जाता है यह आप हैं तो आपके जिवन में मान सम्मान देखने के लिए मिलेगा यह आपको बड़े पदपर जाने के लिए अवसर मिल सकता है और दूसरी बड़ी घटना आपके जिवन में साकरात्म ग्रूप से क्या होने वली है कन्यारासिवले जात्कों के जिवन में यदि वैवाहिक जिवन में पूर्व के समय से समस्या चल लही थी उससे आपको निजात मिलने वली है वैवाहिक सम्मन्द में जुड़े हुए कन्यारासिवले जात्कों के लिए समय काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा धार्वे कुपाई कि अगर आपके लिए जानकरे दिया जाए तो कन्यारासिवले जात्कों को प्रति दिन सुर्योदे के पहले सोकर जरूर उठ जाना चाहिए भगवान शिव और मापर्वति की अराधना करना आत के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा उसके साथ साथ कन्या रासी वले जात्तों को जिबन में बेहतरिन परिणाम जिबन में अर्जित करने के लिए 2800 ग्राम जव और एक सुखा नारियल अपने सरीर से एंटिक लोग वाईजवार कर तेज बहते हुए पानी में यदिया प्रवाहित करते हैं तो आपके रासी के एश्टम भाव पर राहू और मंगल की उपस्तती बनी हुई रहने वली है राहू का आपके जिबन में काफी कम दूस प्रभाव देखने के लिए मिलेगा उमेद ये जानकारी कन्या रासी वाले जात्तों को बेतर लगी मिलते हैं के नए वीडियो में ओम नमस्वे